ऐसे ही राजधानी दिल्ली में ब्रमा कुमारिस मंदावली सेवा केंद्र द्वारा फिल्म की स्क्रीनिंग EDM मॉल के PVR खेटर में हुई जहां मुख्य रूप से विनोध नगर के पार्शत रविंदर सिंग नेगी मंदावली सेवा केंद्र प्रभारी B के सुनीता ब्रिगेडियर S.K. अरुडा PVR के ड्यूटी मैनेजर संजे गुपता द्वारा रिबिन काट कर शो का शुभारम हुआ मैं कहना चाहूँगा कि अध्यात्मिक रेवलूशन लेकर आएगी यह पिक्चर अज यह पिक्चर लिखने के लिए सभी भाईवेने बहुत पुसी से आएवे हैं और सच्वुज इसने परमात्मा का परिषय की परमात्मा कैसे आए अध्यात्मिक जीवनताय के शुरुवात कैसे होती हैं और उसका प्रैक्टिकल प्रोब सभी भाईवेनों को बहुत अच्छा लगा आज परमा बाबा की जीवन पर धारिक फिलम नाइट देखी हमने और किस परकार इस फिलम में पूरा दर्साया गया और किस परकार देखाए गया कि पूरी दुलिया छोर छाड़के बदर सब तुछ लोग लालक चोड़कर बाबा इल्गल आत्मा से लीन हो गयते और देखाया पूरा दर्साया गया इस परकार आत्मा के बढ़रा अच्छा लगा और डार आने पूरी मोई तेखी ब्रह्मा बाबा की जीवनी पर आधारित इस एनिमिटेट फिल्म को देखने बड़ी संख्या में लोग बहुचे पहले दिन के हाउसफुल शो के बाद फिल्म चार दिनों तक और दिखाई गई जिसके बाद कई लोगों ने अपने अनुभव भी साजा की है The light is must watch movie क्योंकि इसको सुनकर देखकर आप सच मुझ बहुत light feel करोगे reality सामने आएगी कि सच मुझ क्या reality है और ये कितनी helpful है हमारे daily life में मैं आई 91 पे क्यान पे लेकि जो उसे पहले में देख साथी थी आज के फार अत्रिश्य सामने आगया बहुर अच्छा लगा फिल्म देखकर हम लोग बहुत इंस्पायर हुए बर्मा बाबा की जो यातर दिखाई कितनी परेशानिया रुकावट आने के बाल भी उस सत्य की मार्ग से अब चिलित नहीं हुए इसके हमें सिर्दी करता है कि हम अगर सत्य की मार्ग जिर निष्टे से किसाथ चलेंगे तो अपना एम जरूर पालेंगे हमारे लक्षे पाने में तो रुकावट नहीं आएगी शो के आखिरे दिन सिनेमा मैनेजर अंकुष कटारिया को इशोरी सौगात बेट की गई और पूरे स्टाफ की और से मिलने सायोग के लिए उन्हें धन्यवाद दिया गया आज के बुलिचिन में फिलाल इतना ही अब लेती हूँ आपसे इजाज़त नमस्कार ओम शान्ती